कांग्रेस महासचिव और फायर ब्रांड नेता Priyanka Gandhi की मुश्किलें बढ़ने वाली है। मध्य प्रदेश भाजपा की तरफ से Priyanka Gandhi पर अलग अलग इकतालीस जिलों में प्राथमिकी दर्ज कराई गई है। दरअसल पूरा मामला Priyanka Gandhi के उस बयान से जुड़ा हुआ है, जिसमें उन्होंने मध्य प्रदेश सरकार पर कमीशनखोरी का आरोप लगाया है। Priyanka Gandhi vadra ने आरोप लगाया है कि मध्य प्रदेश में ठेकेदारों को कमीशन देने के लिए मजबूर किया जाता है। मध्य प्रदेश के गृह मंत्री narottammishra ने आरोपों से इनकार किया और सबूत मांगा है। समाचार एजेंसी पीटीआई के मुताबिक Priyanka Gandhi vadra ने कहा कि ठेकेदारों के एक संघ ने हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश को पत्र लिखकर शिकायत की है कि उन्हें अपने काम का भुगतान पचास फीसदी कमीशन देने के बाद ही मिलता है। Priyanka Gandhi ने एक ट्वीट कर लिखा, कर्नाटक की भ्रष्ट भाजपा सरकार चालीस फीसदी कमीशन वसूलती थी। मध्य प्रदेश में भाजपा अपने ही भ्रष्टाचार के रिकॉर्ड को तोड़कर आगे निकल गई है। कर्नाटक की जनता ने चालीस फीसदी कमीशन वाली सरकार को हटा दिया। अब मध्य प्रदेश की जनता पचास फीसदी कमीशन वाली सरकार को हटाएगी। मध्य प्रदेश सरकार में गृहमंत्री narottammishra ने इसे कांग्रेस की घृणित राजनीति बताया है। इन आरोपों को सरकार और भाजपा इकाई के लोगों ने गंभीरता से लिया और मध्य प्रदेश भाजपा प्रमुख वी डी शर्मा ने फर्जी पत्र प्रसारित करने के लिए Priyanka Gandhi vadra के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की चेतावनी दी। गृह मंत्री narottammishra ने भी आरोपों का जवाब दिया और कांग्रेस पर बिना किसी मुद्दे के घृणित मानसिकता के साथ राजनीति करने का आरोप लगाया है। narottammishra ने कहा, राज्य कांग्रेस के नेताओं ने पहले Rahul gandhi से झूठ बुलवाया और अब Priyanka Gandhi से झूठा ट्वीट करवाया। Priyanka जी, अपने ट्वीट का सबूत दें, अन्यथा हमारे पास कार्रवाई के लिए सभी विकल्प खुले हैं। वीडी शर्मा ने कहा, यह एक साजिश है और बीजेपी इस ट्वीट के लिए साइबर क्राइम के तहत कार्रवाई करेगी। उन्हें बताना होगा कि उन्हें यह पत्र कहां से मिला। आपने Priyanka Gandhi एक आधार पर न केवल मध्य प्रदेश बल्कि देश को गुमराह किया है। उन्होंने कहा, कांग्रेस नेतृत्व को इस पर जवाब देना होगा। हम इस संबंध में कानूनी कार्रवाई करेंगे। कांग्रेस ने सरकार के खिलाफ अपना हमला जारी रखा और मध्य प्रदेश कांग्रेस मीडिया विभाग के अध्यक्ष के के मिश्रा ने दावा किया कि वे साबित कर देंगे कि मध्य प्रदेश में भाजपा सरकार भ्रष्ट है। उन्होंने कहा, भाजपा को वास्तविकता स्वीकार करनी चाहिए, लेकिन सत्तारूढ़ दल राजनीतिक आतंक पैदा कर रहा है। यह असंवैधानिक तरीके अपना रहा है। हम साबित कर देंगे कि सरकार भ्रष्ट है। बता दें कि साल के आखिरी तक मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं। ऐसे में राजनीतिक बयानबाजी से राज्य में राजनीतिक माहौल गरमाया रहने वाला है।